कासगंज जनपद में ऊंची जाति के लोगों की दबंगाई के चलते एक परिवार ने गांव से पलायन करने की चेतावनी दी है। परिवार के सदस्य ने बताया है कि ऊंची जाति के लोग अक्सर उन्हें परेशान करते हैं, बाहर आने जाने के लिए भी परेशान हैं, इसलिए हमें गांव से पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। मामला जनपद के थाना सिकंदरपुर वैश्य के नरदोली गांव का है। सिकंदरपुर वैश्य के ग्राम नरदोली के रहने वाले देव सिंह का कहना है कि कुछ दिन पहले खेत से वापस घर लौटते समय गांव के ही ठाकुर जाति के दबंग लोगों ने उनके साथ मारपीट की थी, जिसको लेकर थाना सिकंदरपुर वैश्य में पीड़ित ने आरोपी दबंगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद से दबंगों ने पीड़ित परिवार का घर से निकलना मुश्किल कर दिया। दबंगों से परेशान इस परिवार ने अब घर से पलायन करने का मन बना लिया है।
हमारा नाम देव सिंह है सर।
हम्म।
तो समस्या यही है, मारते हैं, तोड़ते हैं, धमकाते हैं।
कौन लोग हैं?
पप्पू हैं,
हम्म।
महेश हैं और राकेश हैं, नन्हे हैं,
हम्म। हम्म।
चार लोग जो हमको मारते तोड़ते थे।
हम्म।
और लोग जालंग वालंग खड़े थे जो हम पे हम पे लाठी चला रहे, वो हमने देखी है।
पुलिस से शिकायत की?
पुलिस से शिकायत हमने की, आए दो गाड़ी आई थी, उन्होंने देखा हमको, हम खटिया पर चारपाई में लेटे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखभाल के अपनी ताईकात करके वो लोग हमसे कहे गए जाओ अपनी डॉक्टरी कराओ, जाके इलाज कराओ और थाने रिपोर्ट लिखाओ और हम जाके अपना कानून कार्रवाई का काम करेंगे।
हम्म। तो आप लोग छोड़ कर क्यों जा रहे हो?
छोड़कर जा रहे हैं साहब, जहाँ रोज़ हड्डी टूटती है, लठियाए जा रहे हैं, तो इस वजह से जा रहे हैं। हमारे साहब हड्डियाँ बनी रहेंगी तो अपनी मेहनत मजदूरी खा करेंगे, खाएंगे, भीख मांग के खा गुजारा कर लेंगे।
पीड़ित परिवार दबंगों से परेशान होकर अपने घर को छोड़कर रिश्तेदार के यहाँ जा रहे हैं। पीड़ितों का कहना है कि अगर ऐसी ही स्थिति रही तो अपनी जमीन जायदाद सब बेचकर यहाँ से जाना पड़ेगा, क्योंकि शिकायत के बावजूद प्रशासन ने दबंगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। लगातार ये गरीब परिवार दबंगों के जुल्म का शिकार हो रहा है।
एफ I R तो दर्ज कर ली ना पुलिस ने?
हाँ, एफ I R दर्ज हो गई है।
फिर अब क्या समस्या आ रही है? अब कौन लोग हैं जो लड़ाई को बढ़ावा दे रहे हैं?
अब लड़ाई को बराबर भी ठाकुर लोग हाथ धरे हैं, इन सालों मारो तोड़ो भगावो, कट्टा बंदूक लेके तमंचे धम धमकाते हैं।
कौन ठाकुरों में कौन लोग हैं?
ठाकुरों में नन्हे हैं और खिलाड़ी हैं और आजकल कई लोग हैं।
वजह क्या है, क्यों लड़ते हैं वे लोग?
वजह यही है कि हमारी जगह भी छीन ली और फिर भी दोबारा छीनने का मन करते हैं।
वहीं इस परिवार ने पलायन का मुद्दा जब जिला अधिकारी हर्षिता माथुर के संज्ञान में आया तो उन्होंने पटियाली सी ओ और एस सी ओ को मामले की जांच की जिम्मेदारी दी।
दिल्ली में एक मामला सामने आया, दबंगों का खौफ है, एक परिवार है पलायन करने की ओर है, आपका क्या कहना है?
आ, ये थाना सिकंदरपुर वैश्य के क्षेत्रांतर्गत एक मामला संज्ञान में आया है। इसके संबंध में पलायन के संबंध में अभी पुष्टि नहीं हुई है, परंतु इसमें जो स्थानीय एस ओ हैं और सी ओ जो हैं उनको निर्देशित कर दिया गया है, यदि इस तरह का कोई मामला वहाँ पर है तो उसको गंभीरता से जांच।
बता दें कि दबंगों से परेशान ये परिवार फिलहाल अपना घर बार छोड़कर रिश्तेदारों के घर पर शरण ले रहा है। अपना सब कुछ होने के बावजूद ये परिवार दर दर भटकने को मजबूर है, मगर पुलिस मामले में अब तक कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। अब ये मामला जिलाधिकारी के संज्ञान में आने के बाद उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही ये परिवार बिना किसी डर और भय के अपने घर पर लौट सकेगा। Punjab Kesari टीवी के लिए कासगंज से विवेक की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।